Hello Everyone, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल में, जहां पर हम लोग बात कर रहे हैं एक एक करके बहुत सारे नीट के कट ऑफ के बारे में। और नीट के कट ऑफ जो है भाई ऑब्वियसली कॉलेजेस के ही होंगे, तो स्टेट लेवल के जो कट ऑफ थे स्टेट के ऊपर, स्टेट्स के द्वारा, स्टेट्स के अंदर, वो सारे के सारे मैं आपको बता चुका हूं। अब मैं इंडिविजुअल कॉलेजेस कवर कर रहा हूं और आज बारी है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज सूर्यापेट की, जो कि भाई साहब तेलंगाना में है। तो ये जो कॉलेज है, अगर इसके बारे में हम बात करें तो ये एस्टेब्लिश हुआ था 2019 में और ये कालोजी नारायण राव यूनिवर्सिटी के अंडर आता है, वो ही इसके कर्ता धर्ता हैं। और अभी नया कॉलेज है, तो नया कॉलेज है तो जो थोड़ा सा ऊपर रैंकिंग में लोग हैं 8000, 9000, 10000 वाले जनरल कैटेगरी में, वो इस कॉलेज को ले सकते हैं। कट ऑफ हम देख लेते हैं, ये देखिए कट ऑफ में भी यही आया है। तो भैया अगर इसकी बात करें तो जनरल कैटेगरी में यही कॉलेज आपको 9242 से लेकर 11907 पर मिलने की आशंका रखता है, या फिर इसके बीच में अगर आप लोगों की रैंक आती है तो। अगर आप लोगों की रैंक 52865 से लेकर 59228 या उसके बीच में है तो आप लोगों को ये कॉलेज एससी कैटेगरी में मिल सकता है। अगर एसटी कैटेगरी की बात करें तो ये कॉलेज 55825 के बाद शुरू होता है और यहाँ पर एक ही सीट थी, इसलिए यहाँ पर you know diversification नहीं है, ज़्यादा एलेबोरेशन नहीं है, ज़्यादा मार्जिन नहीं है, लेकिन 55825 से शुरू होकर उसके बाद के जो लोग हैं वो एससी कैटेगरी में इसको ले सकते हैं और इस कॉलेज के अंदर जो सीट्स हैं वो भर सकते हैं, एससी सॉरी एसटी कैटेगरी की भर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर ये वाली कैटेगरीज के अलावा अगर आप लोग जैसे मतलब मान लो ये नहीं समझ पाए हो, जैसे एसटी कैटेगरी में नहीं समझ में आया कि यार एक ही रैंक थी, तो आप लोग क्या कर सकते हो, अगर आप एसटी कैटेगरी के हो तो हमारा नीट का प्रिडिक्टर जो है वो नीचे डला हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो नीट का प्रिडिक्टर जो है वो जाके आपको डाउनलोड करना है। इस तरफ से आप लोगों को रैंक डालनी है, इस तरफ से आप लोगों को कैटेगरी डालनी है और उसके बाद सर्च टैब पर जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो सारे के सारे कॉलेजेस जो है वो आप लोगों के सामने खुल जाएंगे और वो कॉलेजेस जो हैं वो आपको मिल सकते हैं उस रैंक पर हमारे नीट प्रेडिक्टर के द्वारा। उसी के साथ एक प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म जो है वो नीचे दिया गया होगा, वो जरूर भरें, क्योंकि प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म भरने के बाद आप लोगों को पता पड़ेगा कि आपका जो you know career है या आप लोगों की जो दिशा और दशा है वो सही है कि नहीं है, वो हमारे एक्सपर्ट्स के द्वारा आपको बताया जाएगा। और उसी के साथ आ, हमारा जो व्हाट्सएप का नंबर है वो भी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, तो वो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर चेक करना ना भूलें। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के द्वारा और कोई भी कंफ्यूजन होंगी आपकी तो वो हम क्लियर करेंगे। इसके अलावा जो चीज़ मैं भूल गया बताना वो बता देता हूँ, सैनिक, फ्रीडम फाइटर और फिजिकली हैंडीकैप्ड भी कुछ कैटेगरीज होती हैं जो इस कॉलेज के अंदर, मतलब जो इन कॉलेज के अंदर होती हैं, और इनकी रैंक बताना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये जिस भी रैंक पर बच्चे को मिल जाती है वो रैंक इनकी ऑफिशियल रैंक बन जाती है और वो रैंक 2021 में क्या बनने वाली है हमें नहीं पता, इसलिए इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। और उसी के साथ साथ आप लोगों को अगर ये कॉलेज चाहिए तो भैया इन कैटेगरीज में ये रैंक आप लोग अगर टारगेट कर लें या ये रैंक अगर आप लोगों की आई हुई हो, क्योंकि अब तो रिजल्ट भी आ चुका है, तो आप लोगों को ये कॉलेज मिलने की संभावनाएं जो है वो बढ़ जाती है। तो हम लोग आज बात कर रहे थे Government medical college Suryapet Telangana के बारे में। I hope आप लोगों को कट ऑफ सही समझ में आया होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो you know ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसको फैला दें ताकि दूसरे बच्चे भी इसको देखकर थोड़ा सा सीख सकें, नॉलेज ले सकें। तो thanks a lot for watching me. मैं हूं अर्पित कुमार शर्मा और नए नए वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहूंगा इसी तरीके से इस चैनल पर। देखते रहिए हमें और ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए। Love you all and hasta la vista.